मेरे मन में कभी कभी ये सवाल आता है कि जब ट्रूथ एक है है ना? ट्रूथ एक है और यहाँ इंडिया में भारत में इतने सारे उसके प्रमाण भी है तो ये सारी घटनाएँ इंडिया के अराउंड ही क्यों है या इंडिया से मिलता जुलता हमने सुना है कि चलो ईरान तक या वहाँ तक का है रामायण में भी कि एक किष्किंधा राज्य जो था वो अब अफ़गानिस्तान में शायद है ना? बट मीनवाइल वेस्ट में या दूसरी तरफ़ हमारे गॉड्स का इतना क्यों नहीं है या उनकी थिंकिंग हमसे इतनी अलग क्यों है? वो संस्कृत क्यों नहीं बोलते? जब पृथ्वी का तत्व एक है, जब देव एक है, सच एक है, तो इतने वो सबकी थ्योरीज इतनी ज़्यादा ड्रास्टिकली डिफरेंट क्यों है?
देखिए स्पिरिचुअल लेवल ना सबका अलग अलग होता है है ना? आप दुनिया में भारत के अलावा कहाँ सुने पुराने समय में। अब वहाँ के लोग तो आ रहे हैं इस्कॉन टेंपल है ना?
हाँ।
सब छोड़ छाड़ के राधा कृष्ण करने, है ना? कई लोग सदगुरु जी के पास आ रहे हैं। उसके पहले अनगिनत लोग ओशो के पास आ गए थे, है ना? सब त्याग के। लेकिन इन सब के पहले, और ये सब सब त्याग के आ कहाँ रहे हैं? भारत ही आ रहे हैं।
हाँ।
आप इसके अलावा कहाँ सुने हो कि सब त्याग के चले गए? क्रिश्चियनिटी में ऐसे सब त्याग के जाने वाला सीन ही नहीं है। फादर्स हैं, वो भी शादी करते हैं, है ना?
हम्म।
नन्स हैं, एट टाइम्स वो भी, उनका जब मन करता है वो छोड़ सकते हैं।
हाँ।
आपको अभी मैंने सुधांशु त्रिवेदी एक पॉलिटिशियन है, मैं उनका एक इंटरव्यू देख रहा था, उन्होंने एक इतनी मार्मिक बात बोली कि वो रच बस गई मेरे अंदर। हम ही ने शून्य क्यों बनाया? मैं आप ही के सवाल का जवाब दे रहा हूं, क्योंकि अनंत काल का जो रास्ता है ना, infinity का जो रास्ता है, आप लोग मैथमेटिक्स पढ़े होंगे, infinite, you can not calculate infinity, right? पर infinity का रास्ता कहाँ से होके जाता है? शून्य से होके जाता है। Infinity क्या है स्पिरिचुअल लेवल में? आध्यात्म, the highest level of spirituality is infinity. तो जो जो भी इंसान ऋषि मुनि बनने निकलता है ना दोस्त, वो पांच चीजें एक एक करके छोड़ता है।
हम्म।
हमारे हिंदूज में क्या क्या, सबसे पहले वो घर छोड़ता है, फिर वो कपड़े छोड़ता है, फिर वो खाना छोड़ देता है, फिर वो अपने आप को स्पिरिचुअली इतना हाई कर देता है कि उसका जब मन करेगा वो सांस लेगा, जब मन करेगा नहीं लेगा, ज, मतलब जब चाहेगा प्राण अपने निकाल लेगा, और जब चाहेगा प्राण, एस्ट्रल फॉर्म जिसको बोलते हैं ना, कि आपका बॉडी यही है और आप निकल गए ब्रह्मांड की की सैर करने, तो वो फोर्थ है। और आखिरी जो है ना, वो है कि वो अपना देह त्याग देता है, I want nothing, है ना, कि मेरे को अपना शरीर भी नहीं चाहिए। यही पांच चीज है ना। तो जब आप infinity के खोज में जाते हो ना, तो आपको शून्य से होके जाना पड़ता है।
और ये सब जो समझ है ना, ये सबसे पहले अध्यात्म की वजह से हमारे पास आई थी। इसकी समझ, और हम, बड़ा आसान है बोलना land of snakes Indians, no, हम एक लौती ऐसी कौम है जिनके ग्रंथों में मैथमेटिक्स है, हमारे स्पिरिचुअल और हमारे गाइडिंग बुक्स में मैथमेटिक्स है, फिजिक्स है, साइंस है। आप बता दीजिए मेरे को दुनिया में कोई और ग्रंथ या कोई और रिलीजन जिसपे, ये तो हमेशा एंटी साइंस रहे हैं सब, हम हमेशा प्रो साइंस रहे हैं।
हम्म।
We are the first plastic surgeons of the world. Sushruta नाम का आदमी पहला प्लास्टिक सर्जन है इस दुनिया का। 27 वॉल्यूम में किताबें लिखी, वो पर्शियन लैंग्वेज में कन्वर्ट हुई, अरेबिक कंट्रीज पहुंची, वहां से इंग्लिश लैंग्वेज में कन्वर्ट हुई, यूके और यूएस पहुंची, और वहां से हमारे पास वापस आई प्लास्टिक सर्जरी बन के। और अब हम इस स्थिति में चले गए हैं कि हमको शल्य चिकित्सा बोलना नहीं आता, हमको सिर्फ प्लास्टिक सर्जरी बोलना आता है। और हम पहले प्लास्टिक सर्जन हैं। आज भी पूरे भारत में आप बड़े हॉस्पिटल्स में जाएंगे ना, तो एक ऐसी मूर्ति बैठी रहती है ऋषि की, है ना, और वो दिखते ब्रह्मा जैसे सिंगल हेडेड, वो है Dhanvantari. Dhanvantari happens to be the first doctor of the world. और आज भी सारे डॉक्टर्स जो ओथ लेते हैं ना डॉक्टर बनने के बाद, वो धन्वंतरी का ओथ लेते हैं, लोगों की जान बचाने का। धन्वंतरी कौन थे? आप सोचिए कितनी अजीब बात है कि हम लोगों को ये नहीं मालूम है कि हर साल बचपन से हम दिवाली के एक रोज पहले धनतेरस मनाते हैं फॉर गुड हेल्थ। उस दिन हम धन्वंतरी की पूजा करते हैं। धन्वंतरी वो शख्स थे जो, हम फिर सागर मंथन पे पहुंच गए, शेषनाग सागर मंथन, उसमें जो व्यक्ति हाथ में अमृत कलश लेके निकला था वो था Dhanvantari. He was a demigod, आधा इंसान और आधा भगवान, है ना। तो हम पहले डॉक्टर हैं, हम पहले प्लास्टिक सर्जन हैं।